खबर मद्ध प्रदेश के अनोप पूर जीले से है जहां रास्ट्रिय बजरंग दल के कारे करता और गरामिडों ने शनिवार को जीला दंद आधिकारी के नाम पर ग्यापन सौपा जिसमें जैतहरी से धुर्वा सिन होकर कोतमा जाने वाली मार्ग को जल्द निर्माण करवाने की मांग की जनकारी कनुसार मार्ग की इस्थिती बहुत ही खराब है बताय जा रहा है कि इस मार्ग पर हैवी हैवी गाडिया चलती है जिसके कारण सडकों की इस्थिती बेहद खराब हो चुकी है ग्रामिडों को उन सडकों पर चलने के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ती है कभी कभी एंबुलेंस भी समय पर नहीं पहुँच पाती है ऐसे में गरामिडू का जीवन अस्त व्यस्त हो चुका है वहीं गरामिडू और कारेकरताओं का कहना है कि यदि जीला प्रशासन हमारी जायज मांगो पर अमल नहीं करती है तो हम लोग आंदोलन करेंगे किलो मेटर की एरिये में बच्चे स्कूल जाते हैं आए दिन छोटे-छोटे बच्चे गिरते हैं साइकल से किसी का सर फूठता है किसी के हाथ में चोट आती है इंडेली का लगा हुआ है सांती अभी जो बारिश होई थी वहां पुलिये कि स्थिती ऐसी हो गई है कि अगर कोई भारी बाहन वहां से निकलता है तो कभी भी किसी भी वक्त धास सकता है अभी किसी प्रिकार का कोई घटना या हास्था हुआ है जी डेली होता है यह चोटे बच्चे जो इस्कूल जाते हैं क्योंकि हर कदम पर गड़े हैं तो गड़ों की वज़े से अगर लेट से पहले हो दूर घटना में मर जाई है आज हम यहां पे सब राफ्टी बजरंग दल अंतर राफ्टी हिंदू परसाथ जिलाई काई के नितत पे जदेहरी छेत की जो जन्ता के रोड की विसाथ पर जो परसानिया है जैसे जो जो महुदा चांदपूर जो रोड है काफी जर कार पूर में भी सुचना जनपरंदी सासन परसासन को दिया लेकिन आज दिनांग तक कोई कारवाई नहीं हूँ तो आज हम सभी ने वा चेतर के सभी जो हमाने भाई लोग है अज सामिलों के कलेकर महुदा को या सुचना के सुचित किया गया है कि उसे रोड की अगर मांग करेंगे पूरी नहीं होती तब क्या करेंगे अगर मांगे पूरी नहीं होती तो राफ की बजरंग दल के ने सट में अंदोलन होगा है